हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे देखा है, जो Bihar civil court की परीक्षा है, जो ऑलमोस्ट अब जल्द ही आप संभावित है कि जल्द ही इसका परीक्षा का आयोजन करवाया जाएगा और जल्द ही एग्जाम डेट जो है वो घोषित किया जाएगा। तो इसलिए Bihar civil court के सिलेबस में कंप्यूटर है और कंप्यूटर में आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कंप्यूटर एक परिचय, मतलब कंप्यूटर एंड इंट्रोडक्शन। जितने भी कंप्यूटर एंड इंट्रोडक्शन मतलब introduction to computer से जितने भी रिलेटेड एमसीक्यू जो हैं वो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। इसका अगर आप लोगों को pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता देता हूँ। अब पढ़ेगा इंडिया टीम के द्वारा एक फ्री civil court परीक्षा 2023 के लिए एक टेस्ट सीरीज का आयोजन करवाया जा रहा है, जिसमें कि आपको करना कुछ नहीं है। उससे जुड़ने के लिए आपको ये दिए गए नंबर पे civil court लिखकर व्हाट्सअप करना है। वो नंबर है nine four seven two zero nine two eight zero nine और इस नंबर पे आपको Bihar civil court लिख के व्हाट्सअप करना है या फिर वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक में व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दिया गया है, वहाँ जाकर आप लोगों को व्हाट्सअप ग्रुप जो है वो ज्वाइन कर लेना है। वहाँ आप लोगों को डेली नौ बजे सुबह में आप लोगों को टेस्ट का pdf दे दिया जाता है और फिर दस बजे आप लोगों को उसका आंसर की और साथ ही साथ पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ जो pdf होता है वो भी आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया जाता है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि कंप्यूटर अंग्रेजी भाषा के शब्द कंप्यूट से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है। तो कंप्यूट का मतलब क्या होता है? कंप्यूट का मतलब होता है कि टू कैलकुलेट समथिंग, मतलब किसी चीज़ को कैलकुलेट करना क्या कहलाता है? कंप्यूट कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पहला कंप्यूटर जो है वो बनाया गया था। तो पहला कंप्यूटर किसके द्वारा बनाया गया था? चार्ल्स बेबेज के द्वारा बनाया गया था और इसीलिए चार्ल्स बेबेज को क्या कहा जाता है? फादर ऑफ कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि चार्ल्स बेबेज के द्वारा। नेक्स्ट है कि चार्ल्स बेबेज द्वारा कौन सी मशीन जो है वो निर्मित की गई थी? तो चार्ल्स बेबेज के द्वारा एनालिटिकल इंजन बनाया गया था। एनालिटिकल इंजन यानी कि वैश्लेषिक इंजन जो है वो चार्ल्स बेबेज के द्वारा बनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question है question number four. Question number four कह रहा है कि प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर यानी फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार जो है वो किसने किया था? तो फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार जो है वो डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, doctor Alan M Turing. Doctor Alan M Turing जो थे वो कॉलसस नामक प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर का डिजाइन जो है वो तैयार किए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव कि पास्कलाइन नामक पहला यांत्रिक कैलकुलेटर यानी मैकेनिकल कैलकुलेटर के आविष्कारक ब्लेज पास्कल किस देश के गणितज्ञ थे? तो पहले तो आपको यही याद रखना है कि ये पास्कलाइन नामक जो पहला यांत्रिक कैलकुलेटर था उसके आविष्कारक कौन थे? ब्लेज पास्कल थे। और पास्कल किस देश के गणितज्ञ थे? फ्रांस के थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि फ्रांस। नेक्स्ट है, मेमोरी आकार और प्रदर्शन के आधार पर किस प्रकार के कंप्यूटर को बिग आयरन के रूप में जाना जाता है? तो बिग आयरन के रूप में जाना जाता है मेन फ्रेम कंप्यूटर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि main frame computer. Next question है कि विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस जो है वो दो दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए दो दिसंबर को। और विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस 2022 का जो थीम था वो क्या था? Observing this day will address the issue of the digital divide and promote digital literacy. मैं फिर से रिपीट करता हूँ, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस 2022 का जो थीम था वो था observing this day will address the issue of the digital divide and promote digital literacy. Bharat में परम सीरीज के सुपर कंप्यूटर का निर्माण जो है वो कहाँ किया गया था? तो परम सीरीज के सुपर कंप्यूटर का निर्माण जो है वो पुणे में किया गया था। वो पुणे में एक इंस्टीट्यूट है सी डैक, इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये भी ध्यान रखिएगा। सी डैक पुणे होता है central for development of advance computing Pune. यही भारत में परम सीरीज के सुपर कंप्यूटर का निर्माण जो है वो किया गया था। साथ ही साथ एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, इंडिया का फर्स्ट जो सुपर कंप्यूटर था वो क्या था? वो परम 8000 था। नेक्स्ट है, सुपर कंप्यूटर के क्षेत्र में सर्वाधिक योगदान के लिए सुपर कंप्यूटर का जन्मदाता यानी फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर किसे कहा जाता है? तो फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर जो है वो किसको कहा जाता है? फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर जो है वो सीमोर क्रे को कहा जाता है, जो कि कहाँ के हैं? एक अमेरिका के हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सीमोर क्रे। नेक्स्ट है, भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कौन कहलाता है? तो भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक जो है वो विजय भाटकर कहलाते हैं। अभी आप लोगों ने देखा था कि जो इंडिया का पहला सुपर कंप्यूटर कौन था? इंडिया का पहला सुपर कंप्यूटर था परम 8000, ठीक है। और यही परम 8000 के आविष्कारक ये कौन थे? विजय भाटकर थे। तो विजय भाटकर को ही भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन है? तो विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर जो है वो है फ्रंटियर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। ये फ्रंटियर पहले नंबर पे है और ये कहाँ का है? ये अमेरिका का है, मतलब यूएसए का है। दूसरे नंबर पे है फुगाकू, जो कि कहाँ का है? जापान का है। और तीसरे नंबर पे है लूमी, जो कि कहाँ का है? फिनलैंड का है। तो यही तीन अभी विश्व के सबसे तेज सुपर कंप्यूटर हैं।
नेक्स्ट है, सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई की परास होती है। तो सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई की जो परास होती है वो चौंसठ बिट तक होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question कह रहा है कि भारत का प्रथम कंप्यूटर कहाँ स्थापित किया गया था? तो भारत का पहला कंप्यूटर जो है वो भारतीय सांख्यिकी संस्थान कोलकाता में स्थापित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी जो है वो पुणे में विकसित भारत की प्रथम सुपर कंप्यूटर श्रेणी है? तो पुणे में विकसित भारत की प्रथम, भारत की सर्वप्रथम जो सुपर कंप्यूटर श्रेणी है वो कौन है? परम। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, परम। परम का फुल फॉर्म जो होता है वो होता है पैरेलल मशीन। नेक्स्ट है, भारत का पहला सुपर कंप्यूटर किसे माना जाता है? तो भारत का पहला सुपर कंप्यूटर जो है वो किसको माना जाता है? परम 8000 को माना जाता है, और जो कि किसके द्वारा डेवलप्ड किया गया था? विजय भाटकर के द्वारा डेवलप्ड किया गया था। नेक्स्ट है, ऐसे कंप्यूटर जिनमें एक समय में कई उपयोग, उपयोगकर्ता जो है वो एक साथ कार्य कर सकते हैं, उसको क्या कहा जाता है? तो उसको मिनी कंप्यूटर कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, mini computer. जैसे कि एज फॉर एग्जांपल आप कह सकते हैं आई बी एम मिडरेंज जो कंप्यूटर है वो मिनी कंप्यूटर का एग्जांपल है। के टू जीरो टू जो है वो क्या है? एक मिनी कंप्यूटर है। नेक्स्ट है, मेन फ्रेम या सुपर कंप्यूटर में एक्सेस के लिए उपयोगकर्ता किसका उपयोग करते हैं? तो मेन फ्रेम या सुपर कंप्यूटर में एक्सेस के लिए उपयोगकर्ता जो है वो टर्मिनल का उपयोग करते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि टर्मिनल। नेक्स्ट है, सुपर कंप्यूटर का उदाहरण है। सुपर कंप्यूटर का उदाहरण कौन है? सियरा जो है वो सुपर कंप्यूटर है। फ्रंटियर अभी हम लोगों ने देखा सुपर कंप्यूटर ही है, और प्रत्यूष भी क्या है? सुपर कंप्यूटर ही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी जो है वो सुपर कंप्यूटर के ही उदाहरण है। सुपर कंप्यूटर से एक चीज़ जो ध्यान रखने वाली बातें हैं वो यह ध्यान है रखना है कि इसमें मल्टी एवं समानांतर प्रोसेसिंग का प्रयोग जो है वो किया जाता है। नेक्स्ट है कि सुपर कंप्यूटर के बारे में आपसे पूछ रहा है कि सुपर कंप्यूटर जो होते हैं वो मेन फ्रेम कंप्यूटरों से आकार और प्रोसेसिंग क्षमता में छोटे होते हैं, ये गलत है। अधिकांश घरों में आम है, नहीं, सुपर कंप्यूटर अधिकांश घरों में आम भी नहीं है। इसमें हजारों माइक्रो प्रोसेसर होते हैं, ये बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question कह रहा है कि सुपर कंप्यूटर प्राथमिक रूप से किसके लिए उपयोगी है? तो सुपर कंप्यूटर जो है वो प्राथमिक रूप से इनपुट आउटपुट इंटेंसिव प्रोसेसिंग के लिए, तो ये सही है। डाटा रिट्रीवल ऑपरेशंस के लिए ये भी सही है। मैथमेटिकल इनिशिएटिव साइंटिफिक एप्लीकेशन के लिए यह भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी जो है वो सही है।
नेक्स्ट है, भारत में मौसम पूर्वानुमान क्षमता यानी वेदर फॉरकास्टिंग कैपेसिटी वाला सबसे पहला कौन सा सुपर कंप्यूटर खरीदा गया था? तो उसका नाम क्या है? उसका नाम है क्रे एक्स एम पी फोर्टीन। क्या नाम है? क्रे एक्स एम पी फोर्टीन। यानी इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का प्रथम लैपटॉप कंप्यूटर बाजार बाजार में लाया गया? तो वो था इप्सन। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित कंप्यूटरों में सबसे छोटा रूप कौन है? तो नोटबुक, लैपटॉप, डेस्कटॉप और वर्क स्टेशन। तो सबसे छोटा रूप कौन सा है? नोटबुक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, डेस्कटॉप और पर्सनल कंप्यूटर को भी कहते हैं। तो डेस्कटॉप और पर्सनल कंप्यूटर को क्या कहते हैं? माइक्रो कंप्यूटर कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, micro computer. देखिए डेस्कटॉप हो गया, लैपटॉप हो गया, स्मार्टफोन हो गया, नोटबुक हो गया, टैबलेट हो गया, ये सब क्या है? माइक्रो कंप्यूटर ही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन जो है वो मस्तिष्क की कार्यप्रणाली की नकल करने वाला सबसे छोटा और सबसे तीव्र गति वाला कंप्यूटर होगा? तो वो होगा क्वांटम कंप्यूटर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, quantum computer. Quantum computer जो है वो क्वांटम यांत्रिकी पर आधारित होता है। नेक्स्ट है, डिजिटल घड़ी यानी जो डिजिटल वॉच आता है वो किस प्रकार के कंप्यूटर के द्वारा संचालित होता है? तो ये जो है वो एम्बेडेड कंप्यूटर के द्वारा संचालित होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एम्बेडेड कंप्यूटर के द्वारा संचालित होता है। एम्बेडेड कंप्यूटर से ध्यान रखिएगा, एम्बेडेड कंप्यूटर जो होता है वो आमतौर पर एक ही उद्देश्य के लिए डिजाइन किया जाता है। डिजिटल कंप्यूटर किसकी गणना करता है? तो डिजिटल कंप्यूटर जो है वो अंकों की गणना करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, डिजिटल कंप्यूटर जो है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो डिजिटल कंप्यूटर जो है वो लॉजिकल सिद्धांत पर कार्य करता है। कार में लगा हुआ गति मापक यंत्र यानी जो स्पीडोमीटर होता है वो किसको निरूपित करता है? तो कार में लगा हुआ जो गति मापक यंत्र होता है वो एनालॉग कंप्यूटर को निरूपित करता है। लैपटॉप जो है वो किस प्रकार के कंप्यूटर के अंतर्गत आता है? तो लैपटॉप जो है वो माइक्रो कंप्यूटर के अंतर्गत आता है। अभी हम लोगों ने देखा था laptop, desktop, smartphone, notebook, tablet, ये सब क्या है? माइक्रो कंप्यूटर के अंतर्गत आता है। हाइब्रिड कंप्यूटर का उपयोग होता है, तो हाइब्रिड कंप्यूटर का उपयोग जो है वो बड़े उद्योगों में भी होता है, मेडिकल क्षेत्र में भी होता है और व्यवसाय फॉर्म में भी होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सभी में होता है। नेक्स्ट है कि डिजिटलीकरण संदर्भित करता है, तो डिजिटलीकरण जो है वो एनालॉग से डिजिटल में रूपांतरण को संदर्भित करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट है प्रथम पीढ़ी यानी फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर का निर्माण किसने किया था? तो फर्स्ट जो जनरेशन के कंप्यूटर का निर्माण है वो जे प्रेस्पर एकर्ट और जॉन म्यूचिली के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। और फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब का जो है वो इस्तेमाल किया गया था। नेक्स्ट है कि किस पीढ़ी के कंप्यूटरों में ट्रांजिस्ट ट्रांजिस्टर का प्रयोग किया गया था? तो देखिए प्रथम पीढ़ी में अगर हम लोग बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा प्रथम पीढ़ी में किसका? वैक्यूम ट्यूब का। द्वितीय पीढ़ी में अगर बात करते हैं तो किसका? ट्रांजिस्टर का। और तृतीय पीढ़ी में अगर बात करते हैं तो किसका? इंटीग्रेटेड चिप का। और पंचम पीढ़ी में की अगर बात करते हैं तो यू एल एस I हो गया, एस एल एस I हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, ये सब पंचम पीढ़ी में है। यहाँ आपसे पूछ रहा ट्रांजिस्टर, तो ट्रांजिस्टर हो जाएगा किस में? सेकंड जनरेशन में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि वर्तमान में किस पीढ़ी के कंप्यूटर्स का प्रयोग हो रहा है? तो वर्तमान में पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर का उपयोग हो रहा है। जो पांचवी पीढ़ी के जैसे कि हैं आईबीएम हो गया, नोटबुक हो गया, पेंटियम पीसी हो गया, सुपर कंप्यूटर हो गया, ये सब जो है वो पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर्स हैं। नेक्स्ट है पर्सनल कंप्यूटर जो है वो किस पीढ़ी से संबंधित है? तो पर्सनल कंप्यूटर जो है वो चतुर्थ पीढ़ी से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, चतुर्थ पीढ़ी का, जिसमें कि हम लोग micro processor, V L S I computer और पीसी के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम का जो है वो हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट है लैपटॉप और पॉमटॉप का निर्माण जो है वो किस पीढ़ी में हुआ है? तो लैपटॉप और पॉमटॉप का निर्माण जो है वो चतुर्थ पीढ़ी में हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है निर्वात ट्यूब यानी वैक्यूम ट्यूब का उपयोग कब हुआ था? तो वैक्यूम ट्यूब का उपयोग हुआ है प्रथम जनरेशन में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कंप्यूटर जनरेशन का एक से पाँच का सही अनुक्रम चुनना है आपको। वैक्यूम ट्यूब, ट्रांजिस्टर, एकीकृत सर्किट, वीएलएसआई माइक्रो प्रोसेसर और यूएलएसआई माइक्रो प्रोसेसर। तो यही सबसे सही लिखा हुआ है। प्रथम है वैक्यूम ट्यूब, फिर ट्रांजिस्टर, फिर एकीकृत सर्किट, फिर V S L I V L S I micro processor. V L S I का मतलब होता है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, और फिर है यू एल एस I मतलब अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। तो यही सही लिखा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है पांचवी पीढ़ी यानी फिफ्थ जनरेशन के कंप्यूटर उपयोग करते हैं। तो वैक्यूम ट्यूब किसमें? फर्स्ट जनरेशन में। ट्रांजिस्टर किसमें? सेकंड जनरेशन में। समकालिक सर्किट मतलब इंटीग्रेटेड सर्किट किसमें? थर्ड जनरेशन में। और कृत्रिम बौद्धिक तकनीक यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किसमें? फिफ्थ जनरेशन में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है प्रथम संक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय कंप्यूटर है, तो वो है ENIAC, I N I A C, मतलब होता है electronic numerical integrator and computer. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि VLSI और ULSI का प्रयोग जो है वो किस पीढ़ी के अंतर्गत आरंभ हुआ था। तो अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि फर्स्ट जनरेशन में किस में निर्वात ट्यूब यानी वैक्यूम ट्यूब, सेकंड में के क्या ट्रांजिस्टर, थर्ड में क्या इंटीग्रेटेड चिप, फोर्थ में क्या माइक्रो प्रोसेसर, VLSI computer और पीसी के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम, और फिफ्थ में क्या ULSI, SLSI, notebook, laptop, internet का विकास, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये सब किस में, फिफ्थ में। नेक्स्ट है कि किस पीढ़ी के कंप्यूटरों में प्रोग्रामिंग के लिए यांत्रिक भाषा का प्रयोग किया गया था। तो प्रोग्रामिंग के लिए यांत्रिक भाषा का प्रयोग जो है वो प्रथम में ही किया गया था। यांत्रिक भाषा यानी मशीनी भाषा जिसको आप कह सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है UNIVAC का पूर्ण रूप क्या है। तो UNIVAC का मतलब होता है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, universal automatic computer. फिर कह रहा है यूनिवैक जो है वो विश्व का प्रथम कंप्यूटर है जिसका प्रयोग जो है वो वाणिज्यिक उद्देश्य हेतु किया गया, और प्रथम डिजिटल कंप्यूटर यूनिवैक प्रथम पीढ़ी में निर्मित किया गया है। तो ये दो बातें भी आपको याद रखना है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर के बारे में। नेक्स्ट है UNIVAC तथा INIAC। अभी हम लोगों ने देखा UNIVAC का मतलब होता है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर और INIAC का मतलब होता है electronic numerical integrator and computer. प्रणाली के कंप्यूटिंग उपकरण के उदाहरण हैं। तो ये जो है वो प्रथम पीढ़ी के उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, first generation. Next है कि किस पीढ़ी के कंप्यूटर में माइक्रो प्रोसेसर तकनीक का प्रयोग किया गया था। तो माइक्रो प्रोसेसर किसमें किया गया है यूज, चौथी पीढ़ी में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, चौथी। तीसरा में इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज किया गया था, दूसरा में ट्रांजिस्टर का यूज किया गया है और पहला में वैक्यूम ट्यूब का यूज किया गया है। ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि स्वचालित गणना तंत्र यानी ऑटोमेटिक कैलकुलेटर जो है वो किस पीढ़ी के उदाहरण है। तो ऑटोमेटिक कैलकुलेटर जो है वो प्रथम पीढ़ी के ही उदाहरण है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग कब हुआ था। तो ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग जो है वो द्वितीय पीढ़ी में हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। कंप्यूटर जो है वो किस माध्यम से आंकड़ों का ग्रहण करता है। तो कंप्यूटर जो है वो इनपुट के माध्यम से आंकड़ों का ग्रहण करता है। कंप्यूटर की शक्ति जो है यानी कंप्यूटर का जो पावर है वो मापा जाता है। तो कंप्यूटर का पावर जो है वो वर्ड लेंथ में मापा जाता है। इनमें से कौन सी कंप्यूटर की एक विशेषता नहीं है यह आपको बताना है। डेटा स्टोरेज है, स्पीड भी है, एक्यूरेसी भी है, इंटेलिजेंस क्वोशेंट नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट है डेटा प्रसंस्करण क्षमता यानी डाटा प्रोसेसिंग पावर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है वो अलग अलग कंप्यूटर पीढ़ियों का सही क्रम है। तो यहाँ आपसे पूछ रहा है डाटा प्रोसेसिंग क्षमता पहली पीढ़ी से ज़्यादा दूसरी पीढ़ी, फिर तीसरी, फिर चौथी, तो यही होगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि मैक एक प्रकार का एक पर्सनल कंप्यूटर है जिसे बनाया गया है। तो मैकबुक आप लोग नाम सुने होंगे, और ये मैकबुक जो है वो किसके द्वारा बनाया गया है? एप्पल के द्वारा बनाया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एप्पल के द्वारा। मैक जो है वो एप्पल के द्वारा विकसित एक पर्सनल कंप्यूटर है जिसे वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में बनाया गया था। इस प्रकार के कंप्यूटर में एक graphic user interface built in screen को प्रदर्शित किया गया था। निम्न में से कौन सा एक प्रकार का एक पर्सनल कंप्यूटर नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। डेस्कटॉप कंप्यूटर तो पर्सनल कंप्यूटर है, पॉमटॉप भी है, लैपटॉप भी है, मेन फ्रेम कंप्यूटर नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B mainframe computer. Next है निम्नलिखित में से क्या कंप्यूटर वर्गीकरण का एक प्रकार नहीं है? तो कंप्यूटर वर्गीकरण का एक प्रकार एनालॉग कंप्यूटर तो है, हाइब्रिड कंप्यूटर भी है, डिजिटल कंप्यूटर भी, इलेक्ट्रिकल कंप्यूटर नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है विशिष्ट उद्देश्यीय कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। तो विशिष्ट उद्देश्यीय कंप्यूटर का उपयोग जो है वो कृषि विज्ञान में भी किया जाता है, अंतरिक्ष विज्ञान में भी किया जाता है, मौसम विज्ञान में भी किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपयुक्त सभी में किया जाता है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा कार्य जो है वो कंप्यूटर का नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। कंप्यूटर का है कार्य एग्जीक्यूटिंग है, कंट्रोलिंग भी है, प्रोसेसिंग भी है, अंडरस्टैंडिंग जो है वो कंप्यूटर का कार्य नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि त्रुटि मुक्त यानी एरर फ्री गणना करने की क्षमता एक कंप्यूटर की विशेषता को दर्शाता है। तो एक कंप्यूटर की यह क्या है, शुद्धता को दर्शाता है कि वो कितना एरर फ्री है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि कंप्यूटर, कंप्यूटरों के संदर्भ में कंपेटेबिलिटी का अर्थ क्या होता है? तो कंपेटेबिलिटी का मतलब होता है सॉफ्टवेयर कंप्यूटर पर चलने में समर्थ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में कंप्यूटर की स्थिति के अनुरूप लचीले व्यवहार प्रदर्शित करता है। तो कंप्यूटर के स्थिति के अनुरूप लचीले व्यवहार जो है वो उसका वर्सटिलिटी करता है यानी बहुकौशल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का बुनियादी कार्य नहीं है? तो डेटा को स्वीकार करना और प्रोसेस करना ये तो है, डेटा को स्कैन करना कंप्यूटर का बुनियादी कार्य नहीं है, इसके लिए अलग से हमें स्कैनर लगाना होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट है, कंप्यूटर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, यह आपको बताना है। यह एक लॉजिकल मशीन है और सूचना को प्रोसेस करती है, बिल्कुल सही है। इसने जो भी कोई सूचना स्टोर की है यह उस तक पहुंच सकता है, यह भी सही है। इसमें कोई भा, भावावेग नहीं होता है, इसकी अपनी कोई भावना या चाहत नहीं होती है, यह भी बिल्कुल सही है। यह अप्रतिबंधित ढंग से अपनी सूचना तक पहुंचता है, यह गलत है, यह प्रतिबंधित ढंग से अपनी सूचना तक पहुंचता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विकल्पों को उनकी डेटा संसाधन यानी प्रोसेसिंग क्षमताओं के आधार पर आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। आरोही क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर में करने कह रहा है, तो असेंडिंग ऑर्डर में कीजिएगा तो मिनी कंप्यूटर, मेन फ्रेम और फिर माइक्रो कंप्यूटर। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question कह रहा है कि छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों और अन्य इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट सहित पूर्ण एकीकृत परिपथ को क्या कहा जाता है? तो पूर्व इलेक्ट्रॉनिक प्रति, प्रति जो परिपथ होता है उसको हम लोग इंटीग्रेटेड सर्किट कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, integrated circuit. और कंप्यूटर की जो आईसी चिप्स जो होती है वो सिलिकॉन की बनी हुई होती है, यह भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि जब एक से अधिक व्यक्ति एक से अधिक कंप्यूटर पर एक ही समय में कार्य संपन्न करते हैं तो किस चीज़ की आवश्यकता होती है? तब आवश्यकता होती है किस चीज़ की? टर्मिनल की। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि टर्मिनल की। निम्नलिखित में से कौन जो है वो चौथी पीढ़ी की प्रोसेसिंग भाषा है? तो चौथी पीढ़ी की प्रो अच्छा प्रोग्रामिंग भाषा है। तो चौथी पीढ़ी के प्रोग्रामिंग भाषा है एसक्यूएल, जिसका मतलब होता है स्ट्रक्चर्ड क्यूडी लैंग्वेज। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, एकीकृत परिपथ यानी इंटीग्रेटेड सर्किट का आविष्कार जो है वो किसने किया था? तो इंटीग्रेटेड सर्किट का आविष्कार जो है वो जैक किल्बी, एक अमेरिकी इंजीनियर थे, उनके द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, Jack Kilby. IC चिपों द्वारा निर्मित प्रथम डिजिटल कंप्यूटर जाना जाता है। तो प्रथम डिजिटल कंप्यूटर जो है वो आईबीएम सिस्टम ये जाना जाता है। और आईबीएम का जो फुल फॉर्म होता है वो इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स होता है। नेक्स्ट है, Indian Institute of Remote Sensing स्थित है। तो Indian Institute of Remote Sensing जो है वो कहाँ स्थित है? देहरादून में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, सूचना प्रौद्योगिकी यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को प्रभावित परिभाषित कर सकते हैं। तो कनेक्टिविटी प्लस हार्डवेयर के साथ हम लोग परिभाषित कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट है कंप्यूटर प्रोसेसिंग चक्र यानी कंप्यूटर प्रोसेसिंग साइकिल में शामिल होता है, तो उसमें इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट शामिल होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है एक टर्म है पद पीसीएक्सटी का पूर्ण रूप क्या होता है? तो पीसीएक्सटी का मतलब होता है पर्सनल, पीसी का मतलब तो हो गया पर्सनल कंप्यूटर और एक्सटी का मतलब हो गया एक्सटेंडेड टेक्नोलॉजी। तो पर्सनल कंप्यूटर एक्सटेंडेड टेक्नोलॉजी होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, personal computer extended technology. Next है निम्नलिखित में से कौन जो है वो नेटवेयर कंप्यूटर का एक प्रकार है? तो नेटवेयर कंप्यूटर का एक प्रोग्राम प्रकार होता है क्वांटम कंप्यूटर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि डेटा के प्रेषण की गति को मापने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त एकक कौन है? तो वो है बिट प्रति सेकंड। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, बिट प्रति सेकंड। नेक्स्ट है कि बैंकों में पहली बार कंप्यूटर पर आधारित ऑटोमेटेड टेलर मशीन यानी एटीएम का प्रयोग कब हुआ था? तो एटीएम का प्रयोग बैंकों में पहली बार कंप्यूटर पर आधारित हुआ था वर्ष 1967 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। बिना तार के माउस एवं कीबोर्ड का विकास किस वर्ष हुआ था? तो वायरलेस जो माउस और कीबोर्ड आता है उसका विकास हुआ है 2004 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि गणना यंत्र अबेकस कैलकुलेशन मशीन जो होता है अबेकस का आविष्कार किसने किया था? तो अबेकस का आविष्कार जो है वो चाइना के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, चीन। और अबेकस का प्रयोग जो है वो व्यापारिक गणनाओं को जोड़ने तथा घटाने में किया जाता है। निजी कंप्यूटरों की कार्य क्षमता समाप्त हो जाने पर उत्पन्न कचड़े को क्या कहते हैं? तो उत्पन्न कचड़ा को क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रॉनिक कचड़ा यानी कि ई कचरा कहा जाता है। फिर है कि डिजिटल भुगतान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भीम ऐप उपयोग करने वाले के लिए यह ऐप यूपीआई सक्षम बैंक खातों से किसी को भी धन का हस्तांतरण करना संभव बनाता है, ये बिल्कुल सही है। फिर है कि जहां एक चीफ पिन डेबिट कार्ड में प्रमाणीकरण के चार घटक होते हैं, भीम ऐप में प्रमाणीकरण के सिर्फ दो घटक होते हैं, ये गलत है क्योंकि भीम ऐप में भी प्रमाणीकरण के दो नहीं बल्कि तीन घटक होते हैं। तो यहाँ पहला सही है और दूसरा जो है वो क्या है, गलत है। वर्तमान में किन कंप्यूटरों का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है? तो वर्तमान में देखा जाए तो माइक्रो कंप्यूटर का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है, क्योंकि देखिए डेस्कटॉप हो गया, नोटबुक हो गया, टैबलेट हो गया, स्मार्टफोन हो गया, ये सब क्या है, माइक्रो कंप्यूटर है और इसी का उपयोग जो है वो सबसे ज़्यादा किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि माइक्रो कंप्यूटर।
नेक्स्ट है, कंप्यूटर अपनी शक्ति प्राप्त करता है। तो कंप्यूटर अपनी शक्ति जो है वो अपनी गति से भी, उसके स्पीड से भी, उसके मेमोरी से भी, उसके एक्यूरेसी से भी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उपयुक्त सभी से। डिजिटल कंप्यूटर को विकसित किया गया, तो डिजिटल कंप्यूटर को यूएसए में विकसित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अमेरिका में। निम्नलिखित में से कौन सा भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी बार्क द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर है? तो बार्क द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर का नाम है अनुपम। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D. Smart card है, तो स्मार्ट कार्ड क्या है? एक माइक्रो प्रोसेसर कार्ड है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, micro processor card है। नेक्स्ट है, शासन के लिए प्रयुक्त कंप्यूटर कहलाते हैं। तो शासन के लिए प्रयुक्त कंप्यूटर जो है वो ई गवर्नेंस कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D, e governance. Next है, विद्या वाहिनी का संबंध है। तो विद्या वाहिनी का संबंध जो है वो कंप्यूटर शिक्षा से ही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कंप्यूटर शिक्षा से है। नेक्स्ट है कि आईसीटी का तात्पर्य है। तो आईसीटी का क्या तात्पर्य है? आईसीटी का मतलब होता है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, information and communication technology. Circuit breaker वाला डिवाइस जो हार्डवेयर को पावर सोर्स से अलग करने और वोल्टेज स्पाइक से प्रोजेक्ट करने के लिए यूज होता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको सर्ज प्रोजेक्टर कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, surge protector. CAD का संक्षिप्त नाम क्या है? तो कैड जो होता है उसका संक्षिप्त नाम क्या होता है? Computer aided design. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, computer aided design. Computer साक्षरता यानी कंप्यूटर लिटरेसी का अर्थ क्या होता है? तो कंप्यूटर लिटरेसी का मतलब होता है कंप्यूटर के कार्य क्षमता की जानकारी रखना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ है। तो डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ होता है डाटा को उपयोगी बनाना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। वह इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डाटा को स्वीकार कर सकती है, डाटा प्रोसेस करती है तथा आउटपुट उत्पन्न करती है और परिणामों को भविष्य में प्रयोग के लिए स्टोर करती है, क्या कहलाती है? तो उसको कंप्यूटर ही कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कंप्यूटर। नेक्स्ट है कि कंप्यूटर, तो कंप्यूटर आंकड़ों के भंडारण वाली एक सूक्ष्म युक्ति है, बिल्कुल सही है। आंकड़ों के विश्लेषण करने में सक्षम है, ये भी सही है। पूर्ण गोपनीयता बनाए रखने में सक्षम है, ये भी सही है। कभी-कभी वायरस द्वारा संक्रमित होता है, यह भी सही है। तो यहाँ कंप्यूटर के बारे में दिए गए सारे कथन जो है वो सही है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी जो है वो सही है।
नेक्स्ट है कि बैंकिंग लेन देन में ईसीएस का अर्थ है। तो बैंकिंग लेन देन में ईसीएस का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, क्लियरिंग और इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग क्लियरेंस सर्विस ऐसे होता है। नेक्स्ट है सीडैक का संबंध है। तो सीडैक का भी हम लोगों ने देखा था, centre for development of advance computing होता है सीडैक का मतलब, तो ये कंप्यूटर से ही संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर जो है वो अपने प्रोग्राम के अंतर्गत समानांतर गणना के साथ जुड़ा हुआ होता है? तो वो होता है लैपटॉप। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कंप्यूटर के युग दिए हुए हैं एक साइड और दूसरों में मशीन में प्रयुक्त प्रणाली दिया गया है, उसको आपको सुमेलित करना है सूची एक और सूची दो को। तो प्रथम जनरेशन की अगर बात करेंगे तो ये वैक्यूम ट्यूब के साथ मैच करेगा, द्वितीय जनरेशन जो है वो डायोड तथा ट्रांजिस्टर के साथ मैच करेगा, तृतीय जनरेशन जो है वो इंटीग्रेटेड सर्किट के साथ मैच करेगा और चतुर्थ जनरेशन जो है वो माइक्रो प्रोसेसर के साथ मैच करेगा। तो इस तरह से मैच करने के बाद जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलता रहे। इसके पीडीएफ के लास्ट में मैं इसके क्वेश्चंस और आंसर और साथ ही साथ जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स इस बगल में दिया हुआ है वो सारे को मैं अटैच कर दिया हूँ। इसका अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को पहले ही बता ही चुका हूँ कि ये आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या फिर आप टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। Thanks for watching.